हेलो दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईएसएल सीजन सेवन से जुड़े ट्रांसफ़र अपडेट और न्यूज़ के बारे में। लेकिन दोस्तों, बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड, आईएसएल से रिलेटेड ट्रांसफ़र अपडेट और न्यूज़ आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। इसीलिए प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। तो दोस्तों, पहला अपडेट आ रहा है एटीके मोहन बागान एफसी से जुड़े। तो दोस्तों, एटीके मोहन बागान एफसी ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है संदेश झिंगन के साइन को। तो दोस्तों, संदेश झिंगन ने एटीके मोहन बागान एफसी को साइन किया है पाँच सालों के कॉन्ट्रैक्ट पर। तो दोस्तों, 2025 तक आप सभी को संदेश झिंगन खेलते दिखेंगे एटीके मोहन बागान एफसी के टीम में। और ये दोस्तों बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है एटीके मोहन बागान फैनों के लिए, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी एटीके मोहन बागान एफसी के टीम में टीरी जैसे बेस्ट फॉरेन डिफेंडर मौजूद है और संदेश झिंगन के आ जाने के बाद एटीके मोहन बागान एफसी का डिफेंस लाइन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है। और संदेश झिंगन के आने से पहले भी एटीके मोहन बागान एफसी की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी और संदेश झिंगन के आ जाने के बाद और भी ज़्यादा दोस्तों स्ट्रांग हो गई है एटीके मोहन बागान एफसी की टीम। तो दोस्तों, बहुत दिनों से ये कंफ्यूजिंग था संदेश झिंगन को लेकर कि वो एटीके मोहन बागान एफसी में साइन करेंगे या फिर कोई अदर कंट्री पर जाके किसी बाहर के क्लब के लिए खेलेंगे। तो दोस्तों, हम लोगों को पता ही था कि वो एटीके मोहन बागान एफसी में साइन करेंगे, मैंने अपने वीडियो में बताया भी था आप सभी को। तो दोस्तों, फाइनली उन्होंने एटीके मोहन बागान एफसी की टीम को ही साइन किया, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग र्यूमर था उस टाइम तक, जिस टाइम तक संदेश झिंगन ने एटीके मोहन बागान एफसी को साइन नहीं किया था। तो फाइनली अब साइन कर दिया है दोस्तों संदेश झिंगन ने एटीके मोहन बागान एफसी के लिए। तो अब एटीके मोहन बागान एफसी का टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों, सुना जा रहा है कि एटीके मोहन बागान एफसी की टीम के लिए संदेश झिंगन पहले से ही साइन कर दिए थे, लेकिन ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ था एटीके मोहन बागान एफसी के तरफ से। तो दोस्तों, कल ही यानी 26 सितंबर 2020 को एटीके मोहन बागान एफसी ने अपने ऑफिशियल पेज पर संदेश झिंगन के कॉन्ट्रैक्ट साइन को कंफर्म कर दिया है ऑफिशियली। तो दोस्तों, संदेश झिंगन 2025 तक एटीके मोहन बागान एफसी के टीम के साथ जुड़े रहेंगे और आप सभी को एटीके मोहन बागान एफसी की जर्सी में ही दिखेंगे। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। तो दूसरा अपडेट आ रहा है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के तरफ से। तो दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ने भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है लुइस मचाडो के साइन को। तो लुइस मचाडो ने नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के लिए साइन किया है दोस्तों, और ये बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी है लुइस मचाडो। इनका उम्र है सत्ताईस साल और ये पोर्चुगल से बिलोंग करते हैं। इनका मेन पोजीशन है दोस्तों लेफ्ट विंग, और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के लिए ये बेस्ट साइनिंग साबित हो सकता है आईएसएल सीजन सेवन में। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं तीसरे अपडेट के बारे में। तो दोस्तों, तीसरा अपडेट आ रहा है एफसी गोवा की तरफ से। तो एफसी गोवा ने ऑफिशियली अपने टीम में न्यू सेंटर बैक के साइन को कंफर्म कर दिया है दोस्तों, जिनका नाम है जेम्स डोनाची। तो दोस्तों जेम्स डोनाची बहुत ही बेहतरीन सेंटर बैक है और अगर इनके बारे में बात किया जाए तो इनका उम्र है दोस्तों 27 साल, ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। इनका मेन पोजीशन है दोस्तों सेंटर बैक। और दोस्तों जेम्स डोनाची का सबसे अच्छा बात यह है कि इन्होंने पाँच बार एएफसी चैंपियंस लीग में खेला है। इनके पास पाँच बार एएफसी चैंपियंस लीग में खेलने का एक्सपीरियंस है। तो दोस्तों एफसी गोवा के लिए ये बहुत काम आ सकते हैं एएफसी चैंपियंस लीग में। FC Goa AFC champions league खेलेगी तो दोस्तों जेम्स डोनाची बहुत ही ज़्यादा अहम होने वाले हैं उनके टीम के लिए और मुर्तज़ा फॉल के परफेक्ट रिप्लेसमेंट कहा जा सकता है दोस्तों जेम्स डोनाची। और दोस्तों एफसी गोवा के टीम में जेम्स डोनाची लोन पर आए हैं और सिर्फ एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है एफसी गोवा के टीम के साथ जेम्स डोनाची का। और दोस्तों आईएसएल सीजन सेवन और एएफसी चैंपियंस लीग में खेलेंगे एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पर ही जेम्स डोनाची। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं आज का लास्ट अपडेट के बारे में, जो है दोस्तों एटीके मोहन बागान एफसी के प्री सीजन को लेकर। तो दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि एटीके मोहन बागान एफसी की टीम अपना प्री सीजन आईएसएल सीजन सेवन के लिए शुरू करने वाली है। 26 सितंबर से सभी Indian football players ATK Mohun Bagan FC के ज्वाइन करेंगे गोवा में दोस्तों। तो दोस्तों 26 सितंबर 2020 को यानी कल ही एटीके मोहन बागान एफसी के जितने भी बंगाली प्लेयर्स हैं वो सारे प्लेयर्स गोवा के लिए रवाना हो गए थे दोस्तों। अब वो गोवा पहुंच चुके हैं और एक दो दिन के भीतर ही वो अपना प्री सीजन प्रैक्टिस शुरू कर देंगे आईएसएल सीजन सेवन के लिए। कौन कौन से प्लेयर दोस्तों एटीके मोहन बागान एफसी के प्री सीजन को ज्वाइन करने के लिए गोवा पहुंचे हैं, मैं आप सभी को उनका नाम बता देता हूं। तो अंकित मुखर्जी, प्रवीर दास, सुभाषिस बोस, अभिलाष पॉल, शेख साहिल, प्रणय हलदार और दोस्तों प्रीतम कोटाल और साथ ही गोलकीपर अरिंदम भट्टाचार्य। तो दोस्तों टोटल आठ प्लेयर्स गोवा के लिए रवाना हो गए थे 26 सितंबर को यानी कल। अब वो गोवा पहुंच चुके हैं और कुछ दिन बाद वो अपना प्री सीजन प्रैक्टिस शुरू कर देंगे। और दोस्तों सुमित राठी भी अब गोवा पहुंच चुके हैं। उन्होंने भी दोस्तों 26 सितंबर को एटीके मोहन बागान एफसी के प्री सीजन ज्वाइन करने के लिए गोवा रवाना हुए थे और सुमित राठी को लेकर टोटल नौ प्लेयर्स अब गोवा पहुंच चुके हैं और कुछ दिनों बाद अपना प्री सीजन प्रैक्टिस शुरू कर देंगे। और दोस्तों बाकी इंडियन फुटबॉलर जो है एटीके मोहन बागान एफसी के, वो सारे भी अब धीरे धीरे एटीके मोहन बागान एफसी के प्री सीजन को ज्वाइन करेंगे। लेकिन दोस्तों जितने भी फॉरेनर प्लेयर्स है और फॉरेनर कोचिंग स्टाफ है वो सारे चौदह पंद्रह दिनों के बाद ही एटीके मोहन बागान एफसी के प्री सीजन को ज्वाइन कर पाएंगे। तो दोस्तों आईएसएल सीजन सेवन से जुड़े जितने भी लेटेस्ट अपडेट आया, लेटेस्ट न्यूज़ आया, मैंने आप सभी को उस न्यूज़ के बारे में बता दिया। तो दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।